Hello friends, welcome back to another reaction video. तो दोस्तों, अभी तक तो आप सबने डब्बा को कंग्रेचुलेशंस बोल ही दिया होगा डब्बा के न्यू फ्लैट के बारे में। और आजकल जिस तरीके से मैडम की बिरयानी के चर्चे थे, उसी तरीके से अब डब्बा के फ्लैट के चर्चे हैं। लेकिन इस फ्लैट के अंदर और अंदरूनी बहुत सारी राज हैं, बहुत सारी प्लानिंग है, प्लॉटिंग्स हैं। उन सब चीज़ों के बारे में आज हम पॉडकास्ट में बात करने वाले हैं, इसीलिए पॉडकास्ट को बिना स्किप करे हुए एंड तक ज़रूर सुनना। तो दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते ही हो कि डब्बा ने अपनी सेविंग का एक महत्वपूर्ण पोर्शन अपने फ्लैट में इन्वेस्ट कर दिया है और इन सब चीज़ों में किसी और का नहीं, फ़नी का ही माइंड है। वैसे इस दिमाग के लिए हम फ़नी की तारीफ़ ज़रूर करेंगे कि फ़नी ने फालतू की चीज़ों में इन्वेस्टमेंट ना करवा के बहुत ही अच्छी चीज़ में इन्वेस्ट कराया, जिससे डेफिनेटली इन फ्यूचर इन लोगों को फ़ायदा ही होगा, नुकसान कुछ भी नहीं होगा। वरना अगर डब्बा की पॉकेट में ये पैसे होते तो ये पैसे कब ख़त्म हो जाते शायद पता भी नहीं चलता। तो फ़नी को हमेशा से यही डर डब्बा का सताता है, इसीलिए वो डब्बा को हमेशा कुछ भी फालतू का सामान रहने से वहीं पर टोक देते हैं। जब बच्चे कुछ फालतू की चीज़ उठाते हैं तो वहीं से रोक देते हैं, टोक देते हैं। अक्सर मतलब अगर डब्बा 80% खर्चा करती थी तो उसमें कम से कम 50% तक तो डब्बा आ ही चुकी है, because Sunny अब उन्हें फालतू का खर्चा करने देते नहीं है। और जब ये खर्चा बच्चों के ऊपर होता है तो वो डेफिनेटली बीच में आके उन्हें रोकने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं। तो शायद फ़नी को यही लगा कि इसका कुछ भी भरोसा नहीं है, उससे पहले कि ये ज़्यादा खर्च करती फिरे मैं आके एक अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट में ही पैसा लगवा देता हूँ। तो फ़नी का ही दिमाग है, मैं इस चीज़ के लिए श्योर हूँ कि चलो कुछ ना कुछ तो जोड़ा उन्होंने लाइफ में, बहुत अच्छी चीज़ है ये। तो अब बात यह है कि डब्बा क्या अब नए फ्लैट में शिफ्ट होने के लिए तैयार हो चुकी है या वो नए फ्लैट में शिफ्ट होने का प्लान बना रही है? क्या फ़नी जो है वो पुराने वाले फ्लैट में कंफर्टेबल नहीं है? देखो, कंफर्टेबल तो वो डेफिनेटली नहीं है, क्योंकि वो एक ऐसा बंदा है जो अपने लिए उस समय पे तू भी बर्दाश्त नहीं कर पाया था जिस समय पे इनकी शादी का टाइम चल रहा था। इसीलिए बार बार डब्बा को सफाई देने के लिए, फ़नी का साइड लेने के लिए आना पड़ता था कैमरे में। और अब शादी के बाद तो फ़नी को बहुत कुछ सुनना पड़ता है डब्बा की वजह से, काम धंधा ना करने की वजह से। तो आपको लगता नहीं कि उसकी मैन ईगो में हर्ट होता होगा, भले ही कुछ करता ना हो लेकिन फिर भी हर्ट तो होता होगा। सो शायद इसी रीज़न की वजह से फ़नी ने ये प्लान के साथ ही इन्वेस्टमेंट कराया कि शायद दूसरे फ्लैट में शिफ्ट होंगे। और जब शायद इनके पेरेंट्स भी आते हैं तो इन्हें वो प्रिवेसी नहीं मिल पाती और शायद पेरेंट्स को भी ऐसा फील होता है कि बेटा घर जमाई बन गया, चाहे वो फ्लैट डब्बा का इंडिविजुअल हो, इंडिपेंडेंट हो, बट स्टिल उनके माइंड में कहीं ना कहीं यही रहता है। तो इस रीज़न की वजह से भी हो सकता है फ़नी ने वो फ्लैट दिलाया हो। अब तो डब्बा पचासों बहाने बनाएगी कि बालकनी का व्यू बहुत अच्छा है। वैसे बालकनी का व्यू कुछ ऐसा सच खास नहीं है, कोई उस बालकनी से कोई नेचर नहीं नज़र आ रहा, कोई गार्डन व्यू नहीं है, कोई स्विमिंग पूल व्यू नहीं है, एक नॉर्मल हाईवे व्यू है जो कहीं ना कहीं से देखने को मेट्रो सिटीज़ में मिल ही जाता है। तो साफ बात तो ये है कि फ़नी इस प्लानिंग से इन्वेस्टमेंट करवाया है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि डब्बा इस चीज़ के लिए राज़ी होने वाली है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि इस नए फ्लैट को लेके रेनोवेशन का काम हो, नए फ्लैट को लेके शॉपिंग हो और बहुत सारी चीज़ें हो, because उसमें उन्हें कंटेंट मिलेगा। वापस से शॉपिंग व्लॉग दिखाएंगे, वापस से फर्नीचर व्लॉग दिखाएंगे, रेनोवेशन व्लॉग दिखाएंगे, तो उनको व्लॉग को एक कंटेंट मिल जाएगा। कुल मिला के एक महीने का कंटेंट तो उनका उस फ्लैट से रेडी हो गया, बट परमानेंट शिफ्ट का कोई भी चांस नहीं है, because डब्बा एक फैमिली व्लॉग दिखाती है और अगर उस फ्लैट में शिफ्ट हो गए तो वहाँ पे कौन सी फैमिली दिखाएगी, फैमिली के नाम पे वहाँ पे कुछ है ही नहीं। बट फ़नी को अभी ये लग रहा है कि फ़नी वहाँ पे शिफ्ट होगा, हो सकता है कि फ़नी बैक कैमरा उसको इस चीज़ के लिए कन्विंस कर रहा हो, लेकिन डब्बा अपने कंफर्ट जोन से नहीं जाएगी। डब्बा यहाँ पे अपनी मन मर्जी की मालिक है, सब्जी नीचे से रोटी ऊपर से, कभी कहीं से कभी कुछ, मतलब कुछ करना नहीं पड़ता। कभी मूड हो गया गलती से कंटेंट के लिए तो लड्डू बना लिए, कंटेंट के लिए कुछ हो गया तो बना लिया, वरना अपनी मर्जी से तो डब्बा कभी भी कुछ नहीं कर सकती। और वहाँ पे अगर चली गई तो फिर होंगे इन लोगों के आपस में झगड़े काम को लेके। तो अभी ये बोलिए कि फैमिली की वजह से ही दोनों की चल भी रही है, निभ भी रही है, वरना दोनों एक दूसरे के बाल नोचते हुए नजर आएंगे अगर ये लोग अकेले चले गए। तो देखते हैं जिस रीज़न की वजह से या जिस माइंडसेट से फ़नी ने ये फ्लैट लिया है, क्या डब्बा इस बात के लिए कन्विंस हो पाती है कि उस फ्लैट में शिफ्ट हो जाएं, और अगर शिफ्ट हो जाएंगी तो वहाँ पे इनका कंटेंट का क्या होगा। मुझे तो पक्का ये पता है कि जब भी इनको कोई शूट करना होगा तो तब ये उस फ्लैट में चले जाएंगी, कोई शूट करने के लिए, कोई कोलैबोरेशन ऐड करने के लिए, because अभी जब इनके पास एड्स आते हैं या इनके पास कोलैबोरेशंस आते हैं तो इन्हें भटकना पड़ता है अच्छी लोकेशन के लिए, फ़ोटो खिंचवाने के लिए। तो ये है कि अब इनके पास ऐसा फ्लैट है जहाँ पे ये जब मुंह उठा के जाके अपना कोलैबोरेशन की पिक्चर्स विक्चर्स क्लिक करवा सकती हैं, या जब भी इन्हें कोई ऐसा व्लॉग बनाना होगा जिसमें इन्हें फैमिली की ज़रूरत ना हो, सिर्फ बोलना हो, तो ये वहाँ पे वो सब चीज़ें कर सकती है। लेकिन शिफ्ट तो फ़नी किसी भी सूरत में कन्विंस नहीं करा पाएगा डब्बा को वहाँ पे करने की। बाकी देखते हैं, कुछ नहीं हो सकता, प्यार अंधा होता है। अगर अंधे प्यार ने डब्बा को शादी करने के लिए मजबूर कर दिया तो फिर तो कुछ भी हो सकता है। तो चलिए आप लोग भी देखना कि आगे क्या होता है, हम भी वेट करते हैं इस बात का। तो इसके बाद हम बात करते हैं फ़नी अभी तक जनाब के सेट पे, शूट पे क्यों नहीं पहुंचे, जहां पे जनाब के सारे दोस्त होके आ चुके हैं, जनाब के अड्डा के फ्रेंड्स, जनाब के हाउस हेल्प, काफ़ी लोग शूट पे पासिस के साथ पहुंच चुके हैं। वहाँ पे ऐसी कौन सी रॉकेट साइंस हो गई कि फ़नी को अभी तक शो का पास नहीं मिल पा रहा है। फ़नी जाना नहीं चाह रहे हैं या जनाब ले जाना नहीं चाह रहे हैं, because अगर देखा जाए तो फ़नी भी काफ़ी ईगोस्टिक बंदे हैं। भले ही डब्बा के साथ वो रहते हैं, लेकिन कई बार आपने देखा होगा कि डब्बा को भी वो डोमिनेट करते हैं, इतने रफ आंसर्स देते हैं एज सच कि वो डब्बा को खिला रहे हो, डब्बा उन्हें नहीं पाल रही हो। मतलब उन्हें ये भी ख्याल नहीं रहता कि ये व्लॉग डब्बा का है, ये चैनल डब्बा का है, इसमें अर्निंग डब्बा की है और मेहनत भी डब्बा की है, तो कम से कम व्लॉग के अंदर तो मैं डब्बा से तमीज़ से बात कर लूँ। खैर इन दोनों का यही है, ना तो वो तमीज़ से बात करती है ना वो तमीज़ से बात करता है। दोनों ही एक दूसरे के साथ कई बार बदतमीज़ी से बात करते हुए देखे गए हैं, लेकिन वहाँ पे फ़नी से रिस्पेक्ट इसीलिए एक्सपेक्ट करते हैं because because channel डब्बा का है, काम डब्बा करती है। तो फ़नी को उसके इस प्लेटफॉर्म पे अगर काम करने का मौका मिला है तो उसको इस चीज़ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। बहुत से लोग हैं जो अपना काम, अपना बिजनेस छोड़ के व्लॉगिंग पे लगे हैं, क्योंकि परिवार का अगर एक बंदा व्लॉगिंग में होता है तो परिवार के बाकी लोगों को अपने आप आमदनी मिल जाती है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप डब्बा को ही देख लो कि डब्बा की भाभी और भाई से जो फेस वैल्यू मिली उससे डब्बा का काम चल रहा है, लेकिन डब्बा ने अपने बाद किसी को भी व्लॉग करने के लिए ना कन्विंस किया, ना कभी भी किसी को भी कोई भी चैनल खोल के दिया। अक्सर क्या होता है कि जब फैमिली में एक व्लॉगर हो जाता है तो फैमिली के बाकी लोगों के भी छोटे-छोटे चैनल्स बना देते हैं, शॉर्ट्स चैनल्स या कुछ भी बोलिए बना देते हैं, लेकिन डब्बा ने अपने अलावा अपने पूरी फैमिली में किसी को भी व्लॉगिंग करने के लिए अलाउ किया ही नहीं और ना ही किसी को व्लॉगिंग सिखाई। और वो ये बोलती हुई नज़र ज़रूर आई थी फ़नी को कि अपना चैनल बना लो, अपना चैनल, because डब्बा का शायद पहले यही प्लान था कि डब्बा फ़नी को भी एक चैनल खोल के दे देगी और फ़नी उस चैनल पे काम करेगा और हमेशा के लिए यही ठप्पा रह जाएगा कि डब्बा ने ही फ़नी को चैनल खुलवा के दिया। अपना होके भी फ़नी का उसमें कुछ भी रोल नहीं होगा। और अगर फ़नी व्लॉगिंग के लिए हाँ कह देता तो फ़नी का बिजनेस कभी भी खुलता ही नहीं और डब्बा फ़नी को कभी भी कुछ और करने देती ही नहीं। तो इसीलिए फ़नी ने उस समय पे व्लॉगिंग के लिए बिल्कुल मना कर दिया कि नहीं, मुझे तो बिजनेस ही करना है। हालांकि अभी इनके बिजनेस का भी कुछ अता पता लापता है, भगवान जाने कहाँ वो बिजनेस है, कौन सी गुफा में छुपा है, जो शादी का एक साल से ऊपर हो गया लेकिन उस बिजनेस का कुछ पता नहीं है। इसके बारे में भी सेपरेट वीडियोस ज़रूर बताएंगे, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि डब्बा और फ़नी के बिजनेस से रिलेटेड अगर आपको रिएक्शन वीडियोस चाहिए तो आप लोग भी मेरे साथ पॉइंट शेयर कर सकते हो। हम उस बारे में नेक्स्ट व्लॉग में और नेक्स्ट पॉडकास्ट में डिस्कस ज़रूर करेंगे। सो आज के रिएक्शन को यहीं पे एंड करते हैं। होप करती हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। And thanks for watching EarthMom dehradun.